satyaprem ki katha, सत्यप्रेम उर्फ सत्तू और कथा की कहानी दिखाई गई है। देखो, सत्यप्रेम बिल्कुल ओरिजिनल मूवी है, क्योंकि रीमेक फ्लॉप होने के बाद बॉलीवुड को समझ में आ रहा है कि अब हमें ओरिजिनल पर काम करना है। देखो, लव स्टोरी तो एक एवरग्रीन टॉपिक है जिस पर पिक्चर बनती रहेंगी, लेकिन हर स्टोरी को एक नए अंदाज में पेश करना एक बड़ी कला है और इस मूवी में इस कला का भरपूर इस्तेमाल किया गया है। यह कहानी है सत्यप्रेम की, जो सत्य तो बिना सोचे बोलता है, लेकिन प्रेम सिर्फ उसके नाम में है। असल जीवन में उसे प्रेम के लिए काफ़ी पापड़ बेलने पड़ते हैं। सत्यप्रेम उर्फ सत्तू, जो कि हमेशा शादी करने का सपना देखता है, बिल्कुल निर्मल भाव से, बल्कि उसका विचार इतना पवित्र है कि वह जब गरबा फंक्शन में जाता है तो कथा उसे पसंद आ जाती है, लेकिन जैसे उसे पता चलता है कि उसका बॉयफ्रेंड टपन है, वह साइड हो जाता है। मूवी में आपको Kartik आर्यन की एक्टिंग बिल्कुल नेचुरल लगेगी। इनफैक्ट ऐसा लगता है जैसे इस मूवी के लिए वही फिट बैठता है। और जब सत्तू अपना प्रॉब्लम बताता है तो लिटरली ऑडियंस उस पर हंसते हैं, और ये होना भी चाहिए। इससे फिल्म एंटरटेनिंग लगती है। फिल्म के फर्स्ट हाफ में गाने हैं, फैमिली सीन है, एनर्जी है और काफ़ी चहल पहल है, और एक सस्पेंस भी बना हुआ है कि आखिर सत्तू की शादी कब और किससे होगी, और शादी होती भी है तो उसी लड़की से जिसे वह गरबा फंक्शन में पसंद किया रहता है, कथा से। और यह कैसे हुआ, यह अलग ट्विस्ट है, इसके लिए आपको मूवी देखना ही पड़ेगा। और मूवी के सेकेंड हाफ से एक अलग सस्पेंस बना रहता है जिसे लेकर आप एंड तक बने रहते हैं कि आगे क्या होगा, और आप भी मूवी इसके स्टोरी में खो जाओगे, क्योंकि Kartik ने सत्यप्रेम के कैरेक्टर को बखूबी निभाया है। इस कैरेक्टर से Kartik बिल्कुल जुड़ गए हैं और सत्तू की लाइफ में प्रॉब्लम तो काफ़ी रहती है, लेकिन वह उसे बिल्कुल लाइटली लेता है और मूव ऑन कर जाता है। और कियारा ने भी कैरेक्टर को काफ़ी डीप तरीके से पकड़ा है, जिससे एक्टिंग एक्टिंग नहीं लगती बल्कि उसकी रियल लाइफ लगती है। कियारा का मूवी में लुक बिल्कुल जॉर्जस है। जब सत्तू कथा से पहली बार मिलता है तो कथा बिल्कुल खुश दिखती है, मतलब लाइफ को एंजॉय कर रही होती है। और जब दूसरी बार सत्तू कथा से मिलता है तो वह देखता है कि कथा अपना नस काट ली है। उसके बाद कथा खुश नहीं दिखती। और जब सत्तू कथा को ब्याह कर घर ले आता है तब पर भी नहीं, और शादी करने के बाद भी सत्तू वर्जन ही रहता है। और ऐसा क्यों होता है, यह कथा के नस काटने से जुड़ा है। कियारा को एक सेंसिटिव रोल मिला है जिससे एक सोशल मैसेज भी मिलता है और इस कैरेक्टर को कियारा ने बखूबी निभाया है। और इसमें राजपाल यादव की भी झलक देखने को मिल जाएगी। और इस मूवी में आपको कहीं कहीं गुजराती डायलॉग सुनने को मिल जाएगा। तो मैं इस मूवी को 5 में से 4 स्टार देना चाहूँगा। पहला, Kartik और कियारा के परफॉर्मेंस के लिए सचमुच एक्टिंग में जान डाल दी। दूसरा, बॉलीवुड में लव स्टोरी रोमांटिक पिक्चरें तो बहुत बनी है, लेकिन एक अलग स्टोरी से जोड़ने के लिए। तीसरा, इस मूवी से सेंसिटिव मैसेज दिया गया है लेकिन इंटरटेनिंग के साथ बड़े ही चालाकी से जोड़ती है, मूवी बोर होने का मौका नहीं देती। चौथा, मूवी के बैकग्राउंड सीन, म्यूजिक और Kartik के डांस के लिए। मूवी में गुजराती डायलॉग ना भरे होते तो कुछ और समझ में आ जाता।
और मूवी का क्लाइमेक्स थोड़ा और ज़्यादा ट्रेजेडी बनाया जा सकता था, मतलब इंटरवल से भी कम सस्पेंसिव है एंड। ओवरऑल मूवी काफ़ी अच्छी है, जाइए और एंजॉय करिए। वैसे कमेंट सेक्शन में आप अपना राय जरूर लिखिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।